Hello friends, welcome to my channel cook with Juli. आज मैं बनाने जा रही हूँ gud ki chai. तो फ्रेंड्स, बिना स्किप किए आप पूरी वीडियो में बने रहें। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। हम यहाँ पर एक पॉट लेंगे और आप मात्रा अनुसार पानी लें। हम यहाँ पर एक कप पानी लिए हैं। इसमें हम और आधा कप पानी डालेंगे क्योंकि बाद में हमारा चाय खौलते खौलते थोड़ा कम हो जाएगा, इसीलिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे दो टेबल स्पून गुड़ डालेंगे। उसके बाद हम इसे अच्छे से मेल्ट होने देंगे। आप देख सकते हैं इसे हम मीडियम फ्लेम पे अभी रखे हैं और इसमें हम चाय की पत्ती ऐड कर रहे हैं। तब तक हम इसे खौलने देते हैं। हम यहाँ पर लिए हैं अदरक, चार तुलसी के पत्ते और दो इलायची। तुलसी का पत्ता सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो हम इसको यहाँ पर इसे अच्छे से कूट लेंगे। तब तक हमारा चाय उधर उबल रहा है, तब तक हम उसे बढ़िया से कूट लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा गुड़ जो है वो अच्छे से मेल्ट हो चुका है। बहुत लोग गलती क्या करते हैं, सबसे पहले दूध को डाल देते हैं इसमें, इसीलिए चाय जो है वो फट जाती है। तो हम पहले दूध नहीं डालेंगे, हम इसमें कुटा हुआ पेस्ट को डाल दिए हैं और इसे हम उबलने देंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक भी गुड़ के लम्स नहीं बचे हुए हैं, बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुका है। इस तरीके से हम बढ़िया से इसे उबालेंगे और जब हमारा ये अच्छे से उबल जाएगा तो हम दूध को गर्म करेंगे। आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से ये उबल रहा है। तो हम इसको साइड कर देते हैं और हम दूध को बढ़िया से उबाल लेंगे। बहुत लोग ठंडा दूध डाल देते हैं। ठंडा दूध अगर यदि डालेंगे तो तुरंत फट जाएगा हमारा चाय, इसीलिए ठंडा दूध कभी भी नहीं डालेंगे। आप देख सकते हैं हमारा दूध में बहुत ही बढ़िया से उबाल आ चुका है। इस तरीके से हम इसे दो बार अच्छे से खौला लेंगे और खौलता हुआ दूध ही हम उसमें डालेंगे। खौलता हुआ दूध अगर यदि हम उसमें डालेंगे तो हमारा चाय कभी भी नहीं फटेगा, तो इस चीज़ का हम हमेशा ध्यान रखेंगे। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम इसमें खौलता हुआ दूध को डालेंगे। हम यहाँ पर एक कप दूध लिए हैं और इसे डाल देते हैं। जब हम दूध को डालेंगे तो हम फ्लेम को हाई रखेंगे ताकि हमारा चाय बढ़िया से उबले। और इसे हम अच्छे से मिला लिए हैं। आप देख सकते हैं हमारा चाय अभी भी बिल्कुल नहीं फटा है। आपको हमेशा दो बातों का ध्यान रखना है कि दूध जो है हम कभी भी ठंडा नहीं डालेंगे, हमेशा गर्म दूध डालेंगे। और एक बातों का ध्यान रखना है कि गुड़ जो है हमारा अच्छे से मेल्ट हो जाए तभी ही हम दूध डालेंगे, अदरवाइज़ नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारा फटने का चांस ज़्यादा रहता है। और आप देख सकते हैं आपके सामने ये उबल रहा है, हमारा चाय बिल्कुल भी नहीं फटा है।
इस तरीके से आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें और हम इसे छाँक के भी आपको दिखाएंगे फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं ये बहुत ही बढ़िया बना है। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर से ज़रूर बताएं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you friends. और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। आप देख सकते हैं हमारा चाय बहुत ही परफेक्ट बना है और मेरी ट्रिक के साथ ज़रूर से ज़रूर बनाएं। आपको चाय की रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलें और सब्सक्राइब करके ही जाएं फ्रेंड्स।